असलामनेकुम विडियों वेल्कम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल अमचे की लिया था मालूम करते हैं कि आप सब्सक्राइब करना है किन बातों का खयाल करना है अच्छाइब करना है चाल बेखेगा अच्रम पूचिका बेल ऐकन से रहा है इंस्ट्राइब कर फॉलो पर ईज़ेंगा चलंजी वुड़ेश्यूंड अच्छाइब सबसे पहले कर दो कि सफ़ा और मर्वा पे चक्र लगाने के सब्सक्राइब हमने सफ़ा से शुरू करना हो तो आप होंगे सफ़ा पर जब आपका सांतवा चक्ट बोगा तो आपके मरवा पर तो इस बात खयाल रखी का कुछ लोग समझते हैं कि सफ़ा से मरवा मर्वा से षफ़ा जाएंगे फिर वाबे सोभास आए Hmmm तो वह एक चक्क्र औाउन होगा, तो ऐसा नहीं है सफ़ा से मर्वा 1 और मर्वा से सफ़ा 2 चक्र हो जाएगा आपर टिपस के हवाले से बात कर लेती हैजी कि अजिके सबसे पहले टिप यह जब आपने तवाफ करना है तो आपने तवाफ करने के पाद कुछ देर अराम को अराम देना है उसमे बैठ जाना है, और बैठ भी में के पाद आपके सफ़ा मरवा यान्य दक सही के चक्र शुरू करने हैं कि मताफ नती जब हम पहुंचते हैं तो हम अपने होटेल से निकलते हैं जहार मस्जब हराम में चलते हैं चक्र मताफ तक पहुंचते हैं फिर हम मताफ में तवाफ के चक्र लगाते हैं फिर हम सफा मरवा आते हैं तो बहुत ज्यादा हमारी टांगे चला दुफ चुती होती है सफा मरवा के चक्क्र को असान करने के लिए जासे दिए बैक पैक पैक्पैक्स लेते हैं तो मैं भी यही करते हूं कि अपने होटेल से बैक पैक को अच्छा सब भड़ लेती हूं तके शाम तक जाना हो, जादा बेर बिचाना हो तो इन साथ अराम से वक बिजार सकता है लेकिन अगर आपके पास बैक पैक भर भर कर होगा तो क्या होगा कि आपके तंदे पर है और आप चुक्तर लगा रहें तो आप मुत ज्यादा थख जाएंगे शी पैचर अप्सिंगे है कि आपने कम से कम समान रखना है जो आपको पत होता है या चलने से ज्यादा मसला होता है या फिर वो मेरी तरह है जिन्हें थेंड लगती है उनके जिरूरी है कि मस्दुन हराम ने बाहर इब्राहिमन खली ओड की तरफ चमड़े वाले मोसी मिल रहे होगे हैं 10-15 रियाल के मिल जाएंगे आप लेले और जब आप सफा के लिए है जिनके साथ बच्चे हो या पेशिंट हो या मेरी तरहां खुद वो ऐसे हो जिनको या तो बीपी लो हो जाता है या शुगर लो जाती तो लाजमी अपने साथ कुछ नम्कीन और कुछ मीठा थोड़ा से कुछ खाने का रखें नॉर्मल सा कि जब आपको लगे कि आपको बीपी या तो लो है या शुकर लो है तो आप फॉरन उसको खाले और आपके विए उम्रा है वह बहुत आसान हो जाए अच्छा एक चीज काफी लोगों के परिशान ही करती है उनको लगता है कि सभा मरवात है यानि कि सही बंगोमे करना है यानि कि मतलब हम बैठ न अब बेच में अराम नहीं कर सकता है आप जहां पर भी लग रहे हैं आप पहला चक्र लगाया दूसरा लगाया तीसरा लगाया या आप तीसरे चक्र से चौथी चक्र की तरफ जा रहे हैं पीछ में आपको थोड़ी सी दियर डेस्ट देने की ज़ब्रते वहीं पर बैठ ज जाता गर्मी है यह आप जाता लूस्ती कर रहे हैं तो फिर सम्सम के जो कैंस पर वहारा है कूलर्स टाइप है वहां पर लगे हुगा है सफा मर्भा पर अपने साथ बैग में नहीं बहरे जाता चुका है वहीं से आप ले ले और थोड़ा सा अपने सर पर भी लगा लें तो जाता है तो जिस तरह हम अभी अपने अपने बालों को शुपा रहे हुए हैं हिजाब तो इसी तरह जब हम बालों को काट देए हैं तब भी उनको आप बहुत वहां जगे जगे टेस्ट्रेम हैं जिए हैं आप वहां पर रखे ना कि आप इस नहीं से गिराएं और बेपर अगर। हैं जो आप बाप बेटी होते हैं कि उस उस पर हम एक साथी चक्र लगाएंगे तो खावातीन दोड़ना शुप कर देख हैं तो बिलकुल नहीं मर्द हजरात के लिए दौरना जरूरी है तो खावातीन अपनी नर्मल स्पीड से जाएंगी मर्द हजरात दोड़ें वो जब आगे जाएंगे तो मर्ड इनका वेट कर लें और आप लोग साथ चत्र जो है वो कॉंटिन्यू कर जाएं एक सबसे बड़ी टिप और सबसे बड़ी जो यहां पर लोग करते हैं वो यह है कि सफा मर्वा पर जहां पर भी जमात मतलब जम नमाज होती है लोग जमात के आप इस तहां आप नमाज कर सकते हैं आप इस तहां करके नमाज पर लोग यहां करते हैं आप देखें काबत ल्ला की सिंद्ध का तायून करें उसके बाद ही आपने नमाज पर लोग यहां करते हैं आप देखें काबत ल्ला की सिंद्ध का तायून करें उसके बाद ही आप कि सफ्वा पूंचें ठहरें रुकें और अपने धुवएं मांगें जब मरवां भी पहुंचें तो भी पहरें रुकें और अपनी दॉआएं मंगें तो दो पर आप सफहा उर्ण धो और दुआओं कि कबुलियत की जित्ते मकाम है, बुलियत के एक सख्वा मरगा दूए है.